सभी भाइयों को नमस्कार, सभी का स्वागत करते हैं जी आपके अपने चैनल Yadav dairy farm पे। मैं आपका अपना मंजीत यादव आज फिर से किसान साथियों का हार्दिक स्वागत करते हैं जी एक नई वीडियो के साथ। प्रयास पशुपालक किसान साथियों को जब भी अपनी वीडियोज में पशु धन दिखाएँ, एक बेहतरीन क्वालिटी का, एक बेहतरीन दूध का, एक मैं कहूँगा टॉप क्वालिटी का पशु दिखाएँ अपने फार्म से, यही प्रयास रहता है। उसी प्रयास में आज की वीडियो जो है वो अपने ही फार्म से है। सबसे पहले जितने भी किसान साथी इस वीडियो को पहली बार स्क्रीन पे देख पा रहे हैं वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि रेगुलर वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आप भाइयों तक पहुंचता रहे। जो भाई फेसबुक पेज पे देख पा रहे हैं वो पेज को भी लाइक करें ताकि वहां भी वीडियोज़ आप तक पहुंचती रहें। आज की वीडियो सबसे पहले एड्रेस बताना चाहूँगा क्योंकि बहुत सारे किसान साथी वीडियो देखते हैं, वो एक चीज़ दोबारा पूछते हैं। तो सबसे पहले मेरा गांव खेड़ा थरू डिस्ट्रिक्ट Jhajjar Haryana से बिलोंग करते हैं। हरियाणा जिसको मैं कहूँगा मुर्रा की खान मिल्किंग मशीन जो है अच्छी अच्छी मुर्रा भैंसें निकले हैं यहाँ से। तो आज उसी प्रयास में अपने ही फार्म से, अपना जो फार्म है रेवाड़ी, नारनौल, रोहतक और भिवानी से लगभग 50 से 55 किलोमीटर की दूरी पे है। और आज एक दूसरे ब्यात की जोटी आप पशुपालकों के समक्ष लेके आए हैं। बहुत ही अच्छे दूध तैयार, अच्छी quality, four by four udder जो है पशुपालक भाइयों को दिखाने का जो अपना प्रयास है उसमें ये वीडियो अपने ही फार्म से है। एक स्टार्टिंग में एक चीज़ ज़रूर बताना चाहूँगा, जो भाई वीडियो में खड़े होके तीन चार दिन की ब्याई हुई भैंसों में ये कहते हैं कि हमारी इतना देगी, हमारी इतना देगी, उतना दूध आज हमारी इस जो सामने खड़ी जोटी में तैयार है। दूसरा ब्यात साथ में कटड़ी और जो है तैयार दूध की भैंस, इस समय में जिस समय में लोग भैंसें ना मिलने से मजबूर होके दूध के लिए गाय भी खरीदने लग जाते हैं, क्योंकि गाय का दूध भी लगभग उसी भाव में बिकने लग जाता है। तो अभी डिटेल साझा कर लेते हैं जी। दूसरे ब्यात की कटड़ी नीचे है, लगभग 18, 19 या 20 दिन के समथिंग ब्याई हुई हो चुकी है। एच एल डी बी की कटड़ी साथ में है और जोटी आज जो है इसमें 18 से 20 दिन की ब्याई हुई में 22 लीटर दूध मौके का तैयारी का है। जो वीडियो आप भाइयों के साथ साझा कर रहे हैं उससे पहले दूध जो है माप के अपनी संतुष्टि करके फिर आप किसान साथियों के समक्ष आए हैं। तो देखिए पहले दो तीन दिन पहले, चार दिन पहले भैंस जो है एक बारी थोड़ा टेम्परेचर अप डाउन कर गई थी, क्योंकि मेले वगैरह थे, बाहर घूम रहे थे, तो शाम संभाल जो है नहीं कर पाए भैंस की। अभी बिल्कुल फिट है, दाना चारा पूरा ले रही है, 22 लीटर दूध मौके पे तैयार है। और आप देख पा रहे होंगे आर्डर जो जर्सी एच एफ़ गाय में होता है, वो लेवा है फिट बाई फिट पे सारे थन हैं, अगाड़ी तीन किलो की अगाड़ी निकाल रही है, बाईस लीटर दूध तैयारी का सींग क्वालिटी आप देख सकते हैं, छोटा सींग, पतली गर्दन, आगे से जो ईक है बिल्कुल बॉडी से सटा हुआ। और जब आते हैं आर्डर की इस क्वालिटी पे तो सभी चीज़ों का जवाब ये थन, ये लेवा, ये मैं कहूँगा पीछे जब आते हैं तो ये जो बिगेस्ट आर्डर लिख देते हैं फाइव स्टार लिख देते हैं, सभी चीज़ों का जवाब ये भैंस Udder Quality से दे रही है। पीछे से जब खड़े होते हैं, जो पीठ पुट्ठा बात करें आर्डर में वेंस जो दुधारू पशु को प्रमाणित करती हैं, और जो है पीछे से आप देखिए सिंगल हड्डी की भैंस है, सिंगल हड्डी की भैंस ज़्यादा दूध देने में सक्षम होती हैं। और जो कटड़ी साथ में है उसकी टैल लगभग एक से डेढ़ इंच वाइट है। ये आप मानिए भैंस की टैल जो है सात से आठ इंच वाइट है। तो ये चीज़ें इन चीज़ों को दर्शाती हैं कि ब्रीडिंग पर्पज से इस भैंस पे अच्छे सीमन लगा के अच्छे दूध की भैंस है तो अच्छी जो साथ में गवर्नमेंट सीमन की कटड़ी है वो आप मानिए अच्छी जो मुर्रा है आगे तैयार होगी इससे। और फैट कंटेंट भी इस पशुधन का अच्छा है, क्योंकि इतने दूध में मोस्टली पशुपालकों की ये चीज़ मन में आती है कि जो है फैट कम होगा तो फैट भी अच्छी है। आठ फैट से प्लस ही निकाल रही है अभी। और आपा ना बड़े मियाँ देते हैं, सिंपल रूटीन में गेहूँ बाजरे का दलिया, खड़ी और जो है चने की चूरी, छिलका, खंडा ये देते हैं। बड़े मियाँ मेरे हिसाब से पिछले पाँच सात साल से एक भैंस के लिए भी मुश्किल खरीदे होंगे हमने, अपने घर पे बड़े मियाँ लेके आए हों। और फैट बढ़ाने में और भी ज़्यादा सक्षम है। आप देख सकते हैं चारों थन बिल्कुल खुट्टे की तरह अलग अलग और अपना प्रयास पशुपालकों को दूध तैयार करके दे। इसी भैंस को आज से दस दिन पहले कोई भी पशुपालक दिखा के ये भी कह सकता था कि पच्चीस छब्बीस देगी, सत्ताईस देगी, लेकिन आज बाईस तैयार है। उम्मीद दो लीटर दूध बढ़ाने की और है, वो अपा उम्मीद है, अपेक्षा है, अपनी मेहनत जारी है। और जो है लेवा देख के चाहे आप इसको छब्बीस सत्ताईस की बता दो, बताने में और निकालने में फ़र्क है जी। जब बाल्टी लगती है तो मालिक के पैर सो जाते हैं, शरीर ठंडा पड़ जाता है, भैंस से पहले मालिक ठंडा पड़ जाता है। तो आप पशुपालक भाई जो भी खरीदना चाहता है अपने ही फार्म पे है। मेरा मोबाइल नंबर है nine zero five double zero eight double zero three eight. Interested जो बायर हैं वही फ़ोन करें, क्योंकि आप समझदार हैं इस टाइम में ऐसा पशु पूरा पूरा जिला घूम लेते हैं तब ऐसी क्वालिटी का, ऐसे लेवे का पशु निकल पाता है जी। और उसमें कोई भाई जो है ये सोचे कि भाई सस्ते भाव में तो सस्ते पशु फिलहाल नहीं है जी, और आगे भी नहीं होने वाले, क्योंकि धीरे धीरे आप देखिए जो चीज़ अदर स्टेट जा रही हैं अच्छे दूध की भैंसें, फिर पशुपालक आम जो है वो नॉर्मल भैंसें लेने से भी हट गया, सभी टॉप क्वालिटी पे गए। तो जितने भी किसान साथी हैं, वीडियो में कमेंट सेक्शन में आज आप ज़रूर बताएँ आपको ये हमारी अच्छी जो क्वालिटी का पशुधन कैसा लगा। सभी भाइयों को मेरी तरफ से हाथ जोड़ के राम राम।